सो हेलो एवरीवन, जैसा कि ऑफिशियली न्यूज़ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, नीट 2024 वालों के लिए यहाँ पर NEET EXAM दोबारा को लेके सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पर फाइनल फैसला आ चुका है। तो ऐसे में अब आपका नीट का जो एग्ज़ाम है दोबारा होने वाला है या नहीं होने वाला, रीनीट होगा या नहीं होगा, ये जो डाउट है इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। नीट यूजी रिजल्ट, ये अभी आप न्यूज़ एटीन न्यूज़ में भी देख सकते हो आप खुद, ठीक है, ताकि आपको विश्वास हो। क्या नीट यूजी परीक्षा दोबारा होगी, रिजल्ट पर क्या होगा असर, तो ये पूरा अपडेट अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, काफ़ी बड़ा इसका सुप्रीम कोर्ट में चर्चा चला था, कम से कम मेरे पास बत्तीस पेज का पूरा वो है जो भी चला था ना, तो उसका कंक्लूजन जो निकला, क्योंकि अभी उसको पढ़ने में कम से कम मेरे को आधा घंटा लग गया होगा, लेकिन उसका जो कंक्लूजन था वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। हाल ही में ये न्यूज़ जारी हुआ है, ये देख आप खुद देख सकते हो। नीट रिजल्ट पर रोक लगाने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया, ठीक है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ये नहीं मानता कि पेपर लीक हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो, अगर दोबारा NEET EXAM की बात करें तो ऑल इंडिया में तो नहीं होगा दोबारा एग्ज़ाम, सिंपल सी बात है। ऑल इंडिया में दोबारा नीट का एग्ज़ाम नहीं होगा, ये लिख के रख लो आप। जिन सेंटरों पे पेपर लीक हुआ था वहाँ पर ज़रूर कंडक्ट करवा सकता है एनटीए, क्योंकि इतना मामला गंभीर नहीं है। और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने भी इनकार कर दिया और रिजल्ट आपका चौदह जून को आने वाला है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी पेपर लीक नहीं माना और एनटीए ने भी पेपर लीक नहीं माना, तो ऐसे में अब आपका रीनीट होना मुश्किल है, ठीक है, यानी कि दोबारा अब आपका पेपर नहीं होगा नीट का, और अब रिजल्ट जारी होने वाला है। तो अगर आपको कोई भ्रामक अपडेट दे रहा है कि दोबारा होगा दोबारा होगा, तो उस भ्रम में मत रहना, क्योंकि अब ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है। तो मैंने सोचा कि मेरे प्रिय विद्यार्थियों को बताया जाए ताकि उनको क्लियरिटी आ जाए। अगर देखो नंबर आपके कम बन रहे हैं तो मैंने बता दिया कि अभी आपके सामने बीएस नर्सिंग का ऑप्शन है, पैरामेडिकल का है, फार्मेसी का है, है ना। अगर नंबर कम बन रहे हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं। इनके फॉर्म जब निकलेंगे, मैंने बोल दिया, मैं आपको बताऊंगा। बाकी नीट का जो एग्ज़ाम है वो दोबारा नहीं होने वाला है ऑल इंडिया में, और रिजल्ट अब आपका चौदह जून को जारी होगा। बाकी आपके मन में फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट कर देना। चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पे प्रेस कर रखा होगा, उनको ऐसे ही सही सटीक जानकारी मिलती रहेगी।